देश में प्याज की कीमतों को काबू में रखने के लिए केंदर सरकार ने एक्सपोर्ट पर 31 दिसंबर तक 40 प्रतीशत ड्यूटी लगा दी है अभी तक इसके एक्सपोर्ट पर कोई टैक्स नहीं वसूला जाता था लेकिन अब सरकार ने इस कदम से देश में प्याज की अबविलिधी को बनाय रखना चाहती है और इससे कीमते भी नियंतरन में रहेगी विट मंतराले ने नोटिफिकेशन जारी कर इसकी जौनकारी दी कंजूमबर अफियर्स मिनिस्ट्री के आकडो के अनुसार प्याज की ओल इंडिया एवरेज रीटेल प्राइस सनिवार को 30.72 रुपे प्रती कीलो थी अधिक्तम की कीमत मिजोरम के चमफई में है ज्यादा 63 रुपे प्रती कीलो में प्याज बिगरा है नियुनतम कीमत मध्यप्रदेश के नीमच और बरहानपूर में है जहां प्याज 10 रुपे प्रती कीलो में बिगरा है वहीं इस महीने की शिरुवात में यानी एक अगस को प्याज की अधिक्तम कीमत नागा लेंड के शामा टर में थी यहाँ प्याज पिछत्तर रुपे प्रती कीलो में भी रहा था नियूंतम कीमत नीमच में भी था यहाँ 10 रुपे प्रती कीलो ग्राम में प्याज भी रहा था और इंडिया एवडेज डीटेल प्राइस 27.27 रूपे थी दिली में इसका प्राइस 30 रूपे प्रती कीलो चल रही थी क्रिसील ने इस महीने की शिरुवात में अपनी रिपोर्ट में कहा था कि सप्लाई घटने से सितंबर की शिरुवात में प्याज 60-70 रुपे प्रती कीलो तक पहुच सकता है फरवरी में महराश्ट्र जैसे प्रमुख उत्पादक राज्जियों में रभी की फसल जादा पक गई मई में इस इलाकों में बे मौसम बारिश से शेल्फ लाइफ 6 महीने से घटकर 4-5 महीने रखे रिपोर्ट में कहा गया कि ऑक्टूबर से प्याज की फसल आनी शुरू हो जाएगी इससे आपूर्ती बढ़ेगी और कीमतों में भी नर्मी आईगी सरकार ने आपत इस्तिती से निपटने के लिए प्राइज स्टेबलाइजेशन फंड यानी PSF के तहत 3 लाग का प्याज का स्टॉक बना रखा है ताकि कम सप्लाई वाले मौसम के दौरान बढ़ती कीमतों को रोका जा सके इसके अलावत सरकार प्याज को E-Auction E-Commerce के साथ साथ राज्यों के साथ मिलकर Consumer Co-operative Retail Outlets के जरिये मार्केट में उतार रही है आपको पता दे कि साल 2021 में भारत ने 26.6 लाख मिट्रिक टन प्याज का उत्पादन किया था चीन ने 24.2 लाख मिट्रिक टन प्याज उत्पादन के साथ दूसरे नमबर पर रहा था और तीसरे नमबर पर इजिप्ट था जिसने 3.3 लाख मिट्रिक टन प्याज का उत्पादन किया था भारत में होने वाले प्याज के कोल उत्पादन में महराश्ट की 43 प्रतीशत हिस्सेदारी थी और मध्यप्रदेश की 16 प्रतीशत करनाट की 9 प्रतीशत और गुजरात में भी 9 प्रतीशत हिस्सेदारी थी